राधे राधे, हरे कृष्णा, कैसे हो आप सभी लोग? आशा करती हूँ आप सभी परम मंगल में होंगे, स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे। तो चलिए नवरात्रों के पावन अवसर पर मैं आपको एक शक्तिपीठ ही घुमा देती हूँ। शक्तिपीठ अर्थात श्रीधाम वृंदावन में स्थित रायपुर में ये चामुंडा माता का मंदिर जो कि बहुत फ़ेमस है। हम लोग यहाँ पे जा रहे हैं और कहते हैं कि जो भी यहाँ पे जाता है और जो भी सच्चे दिल से मन्नत माँगता है वो सारी मन्नतें ज़रूर पूरी होती हैं। स्पेशल जिनकी कोख नहीं भरी होती उनकी कोख भर जाती है। वृंदावन से कहीं दूर जाने की ज़रूरत नहीं है। वृंदावन में परिक्रमा मार्ग पर ही जब आप लोगों ने किसी ने वृंदावन की परिक्रमा करी है, आप लोग परिक्रमा करते हो तो ये गेट आपको दिखाई देता है बड़ा सा परिक्रमा मार्ग पर। तो ये परिक्रमा मार्ग पर ही है, बाहर से कुछ ऐसा दिखता है, थोड़ी सी चढ़ाई है। ऑब्वियसली बात है कि भैया चामुंडा माता का मंदिर है और चढ़ाई ना हो ऐसा तो असंभव है। किसी भी माता के मंदिर में चढ़ाई ना हो ऐसा तो हो ही नहीं सकता। कम्प्लीटली फीलिंग आ जाती है ना वैष्णो देवी वाली जब चढ़ाई दिखती है तो थोड़ी सी चढ़ाई है, थोड़ी सी चढ़ाई करके हम लोग पहुँच गए हैं चामुंडा माता के मंदिर। लेकिन दर्शन करने से पूर्व एक बार कमेंट्स में जय माता की अवश्य लिखिए। ये इसका एंट्री गेट है और बहुत पुराना ये एक वृक्ष है जो कि बहुत बहुत सालों पुराना है। और जब हम इसके अंदर गए हैं कि आज से ए, कुछ सालों पहले यहाँ पे यमुना जी बहा करती थी, लेकिन अब यमुना जी ने यहाँ से रास्ता छोड़ दिया है और वो दूसरी तरफ़ से बहाने लग गई हैं। पहले ये यमुना जी के पास आता था और चामुंडा माता का जो मंदिर है वो इस पेड़ के नीचे ही प्रकट हुआ था। फिर बाद में दिल्ली वालों ने और पंजाब वालों ने मिलकर इस मंदिर का निर्माण कराया और माता रानी को अंदर स्थापित कर दिया। ऐसा बोला जाता है कि चामुंडा माता जो का श्रीधाम वृंदावन में चामुंडा माता जी का जो ये मंदिर है, ये इक्यावन शक्तिपीठों में से एक है, क्योंकि यहाँ पर माता सती के केश गिरे थे। जब माता सती ने अपना शरीर त्याग दिया था अपने पिताजी के यहाँ पे, तो भगवान शिव अपने कंधे पर माता सती के जो अग्नि देह में शरीर था, अग्नि से दह हो चुका था, बिल्कुल ही जल चुका था, वो लेके घूम रहे थे। तो विष्णु भगवान जी ने अपने चक्र से माता सती जी के शरीर के इक्यावन पीठ इक्यावन टुकड़े कर दिए थे, जो कि इक्यावन शक्तिपीठ के नाम से प्रसिद्ध है। इक्यावन शक्तिपीठों में से यहाँ पे नैन गिरे, वहाँ पे नैना देवी बन गई, यहाँ पे जीभ गिरी, वहाँ पे ज्वाला देवी बन गई, यहाँ पे माता सती के ए, केश गिरे थे, तो यहाँ पर बन चुके है चामुंडा देवी। आप श्रीधाम वृंदावन जाइएगा तो चामुंडा माता के दर्शन अवश्य कीजिएगा, क्योंकि आपको कात्यायनी माता तो पता ही होंगी श्रीधाम वृंदावन की, लेकिन चामुंडा माता के बारे में बहुत ही कम लोग जानते हैं। यहाँ पे केवल ब्रजवासी ही आते हैं, एक दो लोग हैं जो बाहर के आते हैं, लेकिन मोस्टली यहाँ पे ब्रजवासी आते हैं। मैं आपको चामुंडा माता के मंदिर के दर्शन के साथ साथ चामुंडा माता के मंदिर की परिक्रमा भी कराऊंगी और परिक्रमा कराने के साथ साथ आपको दर्शन भी कराऊंगी। तो चलिए मंदिर के अंदर प्रवेश करते हैं और मानसिक रूप से आप भी पहुंच जाइए, आप भी फील कीजिए कि आपने घंटी बजाई है और आप दर्शन कर रहे हैं। अभी तो मंदिर बंद है, लेकिन मैं आपको दर्शन कराऊंगी, लेकिन परिक्रमा भी विश कराऊंगी। कुछ मंदिर का जो प्रांगण है ना, वो कुछ इस प्रकार का दिखता है, जैसे कि आपको दिख रहा है। मंदिर का प्रांगण इस प्रकार से दिखता है और नवरात्रियों में बहुत बहुत ज़्यादा भीड़ होती है। बहुत सुंदर चित्रकारिता की गई है, बहुत सुंदर निकासी से जो चित्रकारिता की गई है, बहुत बहुत ही ज़्यादा अद्भुत। ये अब आपका इंतज़ार खत्म होता है, दर्शन कर लीजिए। माई मेरी सतिया जोता वाली माता तेरी सदा ही जय। जयकारा वीर बजरंगी बोल सांचे दरबार की जय। चामुंडा मैया की जय, झंडे वाला की जय। हर हर महादेव नमः पार्वती पतः, हर हर महादेव। माता के नेत्र में इतनी शक्ति है ना, इतनी शक्ति है माता के नेत्र में कि वो ऐसा लगता है कि अपनी तरफ हमको खींच रही है। यहाँ पे कुछ अखंड ज्योत रखी हुई है, लेफ्ट साइड में आप देख रहे होगे, यहाँ पे माता की एक छोटी सी प्रतिमा रखी हुई है। नवरात्रि में यहाँ पे श्रृंगार का सामान चढ़ाने का अपना एक विशेष महत्व होता है, चूड़ी चढ़ाने का अपना एक विशेष महत्व होता है। और नवरात्रि में जो भीड़ होती है और नवरात्रि के पावन पर्व पर आप लोग भी इसकी जो परिक्रमा कर रहे हो, दर्शन कर रहे हो, ये अपने आप में अद्भुत है। माता रानी का स्मरण करते हुए चलिए हम लोग भी परिक्रमा करते हैं। मन में केवल जय माता की जय माता की बोलते जाइए और परिक्रमा करते जाइए। अब मैं आप लोगों को माता रानी के चरण के दर्शन कराती हूँ। एक बार माता रानी के चरणों के दर्शन अवश्य कीजिए। माई मेरी सतिया जोता वाली माता तेरी सदा ही जय। आप लोग माता रानी के चरणों के दर्शन कर रहे हैं। ये वृंदेश्वरी माता के चरणों के दर्शन हैं। माँ वृंदेश्वरी जो वृंदावन की माता है, वो वृंदेश्वरी माता के चरणों के दर्शन हैं। तो आप लोग दर्शन अवश्य कीजिए और मेरे साथ साथ मानसिक परिक्रमा भी कीजिए। आप हैं इस समय पे श्रीधाम वृंदावन की चामुंडा माता के दर्शन कर रहे हैं और उस मंदिर की परिक्रमा कर रहे हैं। तो कल मैं आप लोगों को चामुंडा माता के साथ साथ केला माता के, श्रीधाम वृंदावन में केला माता का मंदिर है, उसके दर्शन भी कराऊंगी। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक से सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। राधे राधे।